नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news, मैं हूं दिव्यांशु। तो narendra modi ने आज तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ ले ली और राष्ट्रपति भवन में आयोजन हुआ था, शपथ ग्रहण समारोह हुआ जिसमें narendra modi ने तीसरी बार पीएम पद की शपथ ले ली। इसके बाद Bihar के आठ सांसदों ने मंत्री पद की शपथ ली है। जी हां, Bihar की लॉटरी लगी है इस बार, जिसमें जीतन राम मांझी हैं, गिरिराज सिंह हैं, ललन सिंह, चिराग पासवान ने केंद्रीय मंत्री के रूप में शपथ ली। वहीं नित्यानंद राय, रामनाथ ठाकुर, सतीश चंद्र दुबे और राजभूषण चौधरी ने राज्य मंत्री के पद की शपथ ली। Bihar से सबसे पहले हम सुप्रीमो जीतन राम मांझी ने मंत्री पद की शपथ ली। इसके बाद बाकी सभी सांसदों ने शपथ ली। modi 3.0 में गिरिराज सिंह और नित्यानंद राय को रिपीट किया गया है। वहीं छह चेहरे राजभूषण चौधरी, सचित सतीश चंद्र दुबे, जीतन राम मांझी, lalansingh, chiragpaswan और रामनाथ ठाकुर को पहली बार जगह मिली है। modi 3.0 में Bihar से सबसे ज्यादा आठ सांसदों को जगह मिली है। इसमें दो भूमिहार, दो दलित, एक यादव, एक ईबीसी, एक ब्राह्मण और एक मल्लाह जाति से हैं। तो दो भूमिहार में एक तो lalansingh हैं, दूसरे गिरिराज सिंह हैं। दो दलित में एक चिराग पासवान हैं और दूसरे जीतन राम मांझी हैं। यादव में एक नित्यानंद राय हैं, एक ईबीसी है जिसमें रामनाथ ठाकुर हैं, एक ब्राह्मण है जिसमें सतीश चंद्र दुबे हैं और एक मल्लाह जाति से हैं उसमें राजभूषण चौधरी हैं। मोदी सरकार में ऐसा पहली बार हो रहा है जब किसी राजपूत जाति के सांसद को मंत्रालय में जगह नहीं दी गई है। बीजेपी से चार सांसदों को जगह दी गई है, गिरिराज सिंह, सतीश चंद्र दुबे, नित्यानंद राय, राजभूषण चौधरी। नित्यानंद राय उजियारपुर से सांसद चुने गए हैं, यादव जाति से आते हैं। गिरिराज सिंह की बात करें, भूमिहार जाति से आते हैं, बेगूसराय से जीत दर्ज की है उन्होंने। सतीश चंद्र दुबे ब्राह्मण जाति से आते हैं और राज्यसभा सांसद हैं बीजेपी से। राजभूषण चौधरी ने मुजफ्फरपुर जीता है, मुजफ्फरपुर में उन्होंने अजय निषाद को हराया है। अजय निषाद पिछली बार बीजेपी के टिकट से लड़े थे, जीते थे, लेकिन इस बार बीजेपी ने उन्हें टिकट नहीं दिया, राजभूषण चौधरी को टिकट दिया और राजभूषण चौधरी ने अजय निषाद को ही हराया है। अजय निषाद को जब टिकट नहीं मिला बीजेपी से, तब उन्होंने कांग्रेस का रुख किया और कांग्रेस ने उन्हें टिकट दिया। तो राजभूषण चौधरी को इसका इनाम मिला है। निषाद जाति से ही आते हैं राजभूषण चौधरी निषाद, इन्होंने अपने ही जाति के कैंडिडेट अजय निषाद को हराया है इस बार। जेडीयू से दो, lalansingh और रामनाथ ठाकुर। lalansingh भूमिहार जाति से आते हैं, मुंगेर जीता है इन्होंने। मुंगेर की लड़ाई बेहद दिलचस्प थी, जहां पर कुख्यात बाहुबली अशोक महतो की पत्नी अनीता देवी उनके खिलाफ थी। अनीता देवी को lalansingh ने हरा दिया और lalansingh को इनाम मिला। जेडीयू के पूर्व में राष्ट्रीय अध्यक्ष रह चुके हैं, काफी कद्दावर नेता हैं, तो lalansingh को कैबिनेट में जगह मिली है, modi cabinet में। इसके अलावा रामनाथ ठाकुर हैं। रामनाथ ठाकुर जेडीयू से राज्यसभा सांसद हैं और कर्पूरी ठाकुर, जिन्हें भारत रत्न दिया था pm modi ने, उन्हीं के बेटे हैं रामनाथ ठाकुर, समस्तीपुर से आते हैं, जो इस बार Modi Cabinet में जगह बनाने में कामयाब रहे। हम पार्टी हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा सेकुलर के प्रमुख और गया से चुनाव जीतने वाले जीतन राम मांझी को इनाम मिला है। जीतन राम मांझी Modi Cabinet में हैं और सबसे पहले इन्होंने ही शपथ लिया था। वहीं लोजपा रामविलास जो पांच सीटें इन्हें दी थी एनडीए ने, एनडीए के सहयोगी दल हैं, प्रमुख सहयोगी दल हैं, बीजेपी के हनुमान कहे जाते हैं चिराग पासवान। तो लोजपा रामविलास के प्रमुख चिराग पासवान जो पिछली बार जमुई से सांसद चुने गए थे, इस बार हाजीपुर से उन्होंने लड़ा और जो उनकी पारंपरिक सीट है, पिता यहां से लड़ते थे दिवंगत रामविलास पासवान, तो उनकी विरासत को चिराग पासवान आगे बढ़ाएंगे और इस बार Modi Cabinet में उन्हें जगह मिली है। काफी बड़ा पद उन्हें मिल सकता है, काफी अहम मंत्रालय भी उन्हें मिल सकता है, ऐसी चर्चा है। तो अब देखने वाली बात होगी कि चिराग पासवान को कौन सा मंत्रालय मिलता है, लेकिन उन्होंने शपथ ली है लोजपा रामविलास से चिराग पासवान। राजीव रंजन सिंह उर्फ lalansingh भूमिहार जाति से आते हैं। मुंगेर के सांसद राजीव रंजन सिंह उर्फ lalansingh पहली बार Modi Cabinet में मंत्री बनने जा रहे हैं। माना जा रहा है कि lalansingh को कैबिनेट मंत्रालय में अहम मंत्रालय मिलने वाला है, काफी अहम रेल मंत्रालय भी हो सकता है, लेकिन इसकी अभी आधिकारिक घोषणा नहीं हुई है। मंत्रालय अभी बटेंगे, लेकिन अभी फिलहाल उन्होंने कैबिनेट मंत्री के रूप में उन्होंने शपथ ली है। चिराग पासवान पासवान जाति से आते हैं, एलजेपी रामविलास के अध्यक्ष हैं। हाजीपुर से जीतकर आने वाले चिराग पासवान को भी इस बार Modi Cabinet में जगह मिली है। गिरिराज सिंह भूमिहार जाति से आते हैं, बेगूसराय के नवनिर्वाचित सांसद हैं, बीजेपी के फायर ब्रांड नेता हैं, मंत्री बनने जा रहे हैं तीसरी बार केंद्र में। जीतन राम मांझी मुसहर जाति से आते हैं, हम पार्टी के सर्वे सर्वा हैं और गया सुरक्षित सीट से जीत कर आने वाले Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी भी Modi Cabinet का हिस्सा बन चुके हैं। रामनाथ ठाकुर नाई जाति से आते हैं, Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री और भारत रत्न कर्पूरी ठाकुर के बेटे हैं रामनाथ ठाकुर, केंद्र में मंत्री बनने जा रहे हैं। जेडीयू कोटे से राज्यसभा सांसद हैं, समस्तीपुर के रहने वाले हैं। nityanandrai यादव जाति से आते हैं, बिहार बीजेपी के कद्दावर नेता हैं और उजियारपुर लोकसभा सीट से जीते हैं। तो एक बार फिर से केंद्र में मंत्री बनने जा रहे हैं nityanandrai। modi 2.0 में भी केंद्रीय गृह राज्य मंत्री रह चुके हैं। nityanandrai ने आरजेडी के कद्दावर नेता आलोक मेहता को हराकर लोकसभा में चुनाव जीता है। राजभूषण चौधरी मल्लाह जाति से आते हैं। मुजफ्फरपुर लोकसभा सीट से बीजेपी के टिकट पर पहली बार आए राजभूषण चौधरी को केंद्र में मंत्री बनाया गया है। राजभूषण चौधरी पेशे से डॉक्टर हैं और उन्होंने वीआईपी का दामन छोड़कर बीजेपी का दामन थामा है।
तो मल्लाह जाति की भागीदारी हो रही है। बीजेपी ने राजभूषण निषाद को मंत्री बनाने का फैसला किया है, उन्होंने शपथ ले भी ली है। सतीश चंद्र दुबे, ये नाम काफी चौंकाने वाला था। ये दो नाम जो हैं, राजभूषण निषाद और सतीश चंद्र दुबे, इनका नाम पहले लिस्ट में नहीं था, लेकिन कुछ देर बाद इनका नाम भी आने लगा और इन्होंने मंत्री पद की शपथ ली है। जाति ब्राह्मण जाति से आते हैं सतीश चंद्र दुबे। बीजेपी नेता और राज्यसभा सांसद सतीश चंद्र दुबे को इस बार Modi Cabinet में जगह मिली है। दरभंगा लोकसभा सीट से जीत कर आने वाले गोपाल जी ठाकुर पर दुबे को महत्व दिया गया है। जी हां, पहले चर्चा थी कि दरभंगा लोकसभा सीट से जीतने वाले गोपाल जी ठाकुर को, जो कि ब्राह्मण समुदाय से ही आते हैं, उन्हें मंत्री पद मिलेगा, Modi Cabinet में जगह मिलेगी, लेकिन उनके ऊपर सतीश चंद्र दुबे को तरजीह दी गई। ब्राह्मण चेहरे के तौर पर दुबे Bihar में बीजेपी का प्रतिनिधित्व करेंगे। तो ये आठ सांसद हैं Bihar के जिन्हें इस बार Modi Cabinet में जगह मिली है और किस जाति से ये आते हैं ये भी हमने आपको बता दिया, क्योंकि जातीय समीकरण भी काफी महत्व रखता है। खास करके Bihar की अगर बात करें, अभी हाल ही में जातिगत जनगणना हुई है जिसकी चर्चा खूब हुई और पूरे देश में मांग हो रही है कि अब जातिगत जनगणना होनी चाहिए। तो जातिगत गणना हुई Bihar में और इसके बाद Bihar से इन जातियों के चेहरे को मौका मिला है और पहली बार ऐसा हो रहा है कि राजपूत जाति से कोई भी सांसद Modi Cabinet में नहीं है इस बार। यादव जाति से हैं एक, भूमिहार से दो, अति पिछड़ा से दो और ब्राह्मण जाति से एक, वहीं निषाद जाति से एक है और एक है ई डब्ल्यू ई बी सी से, एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लास, नाई जाति से आते हैं रामनाथ ठाकुर, जो कि कर्पूरी ठाकुर के बेटे हैं, उन्हें मंत्री पद में, मंत्री मंत्रालय में जगह मिली है, Modi Cabinet में जगह मिली है। तो फिलहाल के लिए इतना ही। तमाम अपडेट्स देते रहेंगे, बने रहें darsh news के साथ।